जब से अग्निपथ की योजना आई है, देश में आग ही आग फैल रही है। ना जाने कितना नुकसान हो गया है। रेलवे डिपार्टमेंट ने अभी खुद अपने आंकड़े जारी किए हैं कि लगभग दो सौ करोड़ से भी ज़्यादा उनका नुकसान हुआ है। कुछ ट्रेन के रूट चेंज किए गए हैं, साथ ही साथ कुछ ट्रेनों को रद्द भी किया गया है। यानी कि सिर्फ रेलवे डिपार्टमेंट का नुकसान नहीं, अगर आप कहीं जा रहे थे इमरजेंसी में तो आपको भी काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही थी। जितने भी छात्रों ने ऐसा किया है, कहीं ना कहीं इसकी सबने निंदा की है और हम भी इसकी निंदा करते हैं, क्योंकि ये जो आपकी मांग है बेशक ठीक हो, पर मांगने का तरीका बिल्कुल गलत है। अग्निपथ की योजना अब रद्द नहीं होगी, उन सभी को सुना दूं दोबारा, क्योंकि सरकार ने फैसला ले लिया है कि अग्निपथ की योजना जारी रहेगी और जिस जिसने ये उत्पात मचाया है उनको तो भर्ती भी नहीं मिलेगी। यानी कि अगर पता चल गया कि आपने उत्पात मचाया है तो आपको भर्ती नहीं मिलेगी। पर हाँ, कुछ चेंजेस हुए हैं, यानी कि सरकार ने कुछ चेंजेस किए हैं। क्या क्या चेंजेस करे हम आपको शॉर्टकट में बता देते हैं। साथ ही साथ अग्निवीरों के लिए जो अग्निपथ से निकलेंगे, अग्निवीर जो बनकर निकलेंगे, उनको दस परसेंट आरक्षण मिलेगा और दूसरे डिपार्टमेंट, यानी कि अगर आप पुलिस में जाते हैं, किसी और डिपार्टमेंट में जाते हैं तो उनको आरक्षण मिलेगा। सवाल ये उठता है कि इतना बड़ा उत्पात मचाने के बाद उन छात्रों के साथ सही हो रहा है या गलत? तो हमारे हिसाब से ये बिल्कुल सही फैसला है। आप आर्मी में जा रहे थे, देश की सेवा करने जा रहे थे और आप जोर से नारा लगाते ना भारत माता की जय। जो अपनी भारत माँ का ख्याल नहीं रख सकता वो बॉर्डर पे क्या जाके करेगा? यानी कि जो आपने संपत्ति बर्बाद की है भारत की, वो भारत माँ की तो संपत्ति बर्बाद की, मतलब अपने ही पैर पर खुद कुल्हाड़ी मारना आप लोगों ने शुरू कर दिया। आंदोलन करने का एक तरीका होता है, किसान आंदोलन भी था, वो भी एक तरीका था, किसी ने उत्पात नहीं मचाया था। मान सकते हैं कि एक दो जगह ऐसा सीन हो, आया हो, पर इस तरह का तो उत्पात नहीं मचाया था। उससे भी ज़्यादा सरकार को नुकसान हुआ था, पर वो भी तरीका गलत था। सरकार को घुटने टेकने पड़े किसान आंदोलन के आगे और उनकी सारी मांगे मांगनी पड़ी। पर सरकार ने एक टोन के साथ अपनी बात कह दी कि हम अच्छी बात सिखा नहीं पाए। आप लोगों ने जिस तरह ये आंदोलन या संघर्ष किया या आक्रोश दिखाया है सरकार के खिलाफ, वो कहीं ना कहीं निंदा रूपी है। तो एक सवाल छोड़ के जाता हूं जो जो ये वीडियो देख रहा है कि छात्रों ने, जितने भी छात्र थे, उन्होंने अपनी बुद्धिशील से ये कार्य किया है या किसी ने उनको भड़काया है। अपनी राय जरूर भेजें और भी अपडेट्स के लिए बने रहे outhum news के साथ। धन्यवाद।